गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम Class-8 में Hindi सब्जेक्ट में लेसन नंबर टू Eidgah के बारे में समझेंगे। तो यहाँ लिखा है कि पेज नंबर नाइन में लास्ट पैराग्राफ, नमाज खत्म हो गई, लोग आपस में गले मिल रहे हैं, अब मिठाइयाँ और खिलौनों की दुकानों पर धावा होता है। हाँ, नमाज खत्म हो गई है, लोग आपस में गले मिल रहे हैं, अब मिठाइयाँ और खिलौनों की दुकानों में धावा यानी कि भीड़ जम गई है। ग्रामीणों का यह दल इस विषय में बालकों से कम उत्साही नहीं है, यानी कि छोटे गांव के लोग भी, बड़े लोग भी बालकों से भी कम उत्साहित नहीं है, यानी कि बहुत वो भी उत्साहित है। यह देखो हिंडोला है, एक पैसा देकर चढ़ जाओ। ये हिंडोला है यानी कि झूला है, एक पैसा देकर चढ़ जाओ। कभी अब आसमान पर जाते हुए मालूम होता है, कभी आसमान पर आसमान पर जाते हुए मालूम होता है, <clears throat> कभी ज़मीन पर गिरते हुए। यह चरखी है, लकड़ी के हाथी, घोड़े और ऊँट छड़ों से लटके हुए हैं। लकड़ी के हाथी, घोड़े और ऊँट छड़ों से लटके हुए हैं। एक पैसा देकर, एक पैसा देकर बैठ जाओ और चम पच्चीस चक्करों का मजा लो। एक पैसा, एक पैसा देकर बैठ जाओ और पच्चीस चक्करों का मजा लो। मोहम्मद, मोहसिन, नूरे और सम्मी इन घोड़ों पर बैठते हैं। मोहम्मद, महमूद, मोहसिन, नूरे और सम्मी इन घोड़ों पर बैठते हैं। जो झूले में होते हैं वह लकड़ी के घोड़े पर बैठते हैं। हामिद दूर खड़ा है, तीन पैसे तो उसके पास है, अपने कोष का एक तिहाई जरा सा चक्कर खाने के लिए नहीं दे सकता। अपने कोष का एक तिहाई जरा सा चक्कर खाने के लिए नहीं दे सकता, यानी कि एक चक्कर खाने के लिए हाँ, वह नहीं दे सकता है। हामिद दूर खड़ा है, तीन पैसे तो उसकी अम्मा ने दिए दिए थे, मगर झूले के एक चक्कर खाने के लिए वह तीन पैसा नहीं दे सकता। सब चरखियों से उतरते हैं, खिलौने लेंगे। इधर दुकानों की कतार लगी हुई है। सब चरखियों से उतरेंगे, फिर खिलौने लेंगे, खरीदेंगे। इधर दुकानों की कतार लगी है, यानी कि दुकानों की लाइन लगी हुई है। तरह तरह के खिलौने हैं, अलग अलग प्रकार के खिलौने हैं। सिपाही और गुजरिया सिपाही और गुजरिया है, राजा और वकील है, भिश्ती और धोबिन है। वह लगता है अब बोलना ही चाहते हैं, ऐसा लगता है कि वह बोलना ही चाहते हैं। महमूद सिपाही लेता है खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला, कंधे पर बंदूक रखे हुए है, कंधे पर बंदूक, कंधे पर बंदूक रखे हुए मालूम होता है। अभी कवायद किए चला आ रहा है। मोहसिन को भिश्ती पसंद आया है, कमर झुकी हुई है, भिश्ती यानी पानी बेचने वाला, कमर झुकी हुई है, ऊपर मशक रखे हुए हैं, मशक यानी चमड़े का थैला, मशक का मुंह एक हाथ से पकड़े हुए है। कितना प्रसन्न है, कितना खुश है, शायद कोई गीत गा रहा है वह। बस मशक से पानी उड़ेलना ही चाहता है, बस मशक से पानी बाहर निकालना चाहता है। नूरे को वकील से प्रेम है, नूरे नाम का एक लड़का है, उसको वक, उसको वकील अच्छा लगता है। काला चोगा है यानी काला कोट पहना हुआ है, नीचे सफ़ेद अचकन है यानी कि नीचे सफ़ेद शर्ट पहना हुआ है। अचकन के सामने की जेब में घड़ी है, सुनहरी जंजीर, सुनहरी जंजीर, एक हाथ में कानून का पोथा लिए हुए है, एक हाथ में कानून की किताबें हैं, बुक है। मालूम होता है अभी किसी अदालत से जिरह या बहस किए चले आ रहा है। ऐसा लगता है कि अदालत से, कोर्ट से कुछ दलील करते हुए आता है। यह सब दो दो पैसों के खिलौने हैं, ये सभी दो दो पैसों के खिलौने हैं। हामिद के पास कुल तीन पैसे हैं, हामिद के पास कुल तीन पैसे हैं। इतने महंगे खिलौने कैसे ले? तीन पैसे ही उसकी मम्मी ने दिए थे हामिद को, इतने महंगे खिलौने कैसे ले, ऐसा वह सोचता है। खिलौना कहीं हाथ से छूट पड़े तो चूर चूर हो जाए, अगर खिलौना अगर हाथ से छूट पड़े तो वह चूर चूर हो जाए। जरा पानी पड़े तो सारा रंग धुल जाए, अगर पानी उस पर गिरे तो सारा उसका रंग निकल जाएगा। ऐसे खिलौने किस काम के, ऐसे खिलौने किस काम के, उन्हें लेकर वह क्या करेगा, उन्हें लेकर वह क्या करेगा। खिलौनों के बाद मिठाई आती है, खिलौनों के बाद मिठाइयाँ आती हैं। किसी ने रेवड़ियाँ ली है, किसी ने गुलाब जामुन, किसी ने सोन हलवा, मज़े से खा रहे हैं। किसी ने रेवड़ियाँ ली है, किसी ने मिठाइयाँ ली है, किसी ने गुलाब जामुन लिए हैं, किसी ने सोन हलवा यानी सोन पापड़ी ली है, वो मज़े से खा रहे हैं। हामिद बिरादरी से पृथक है। हामिद है हाँ, बिरादरी से पृथक है, यानी कि सभी से अलग रहता है क्योंकि उसके पास कम पैसे है। हाँ, अभागे के पास तीन पैसे हैं क्योंकि वह दुखी है, उसके पास कम पैसे थे इसलिए। क्यों नहीं कुछ लेकर खाता, क्यों नहीं कुछ आ, क्यों नहीं कुछ लेकर खाता। ललचाई आंखों से सबकी ओर देखता है। ललचाई आंखों से, ललचाई आंखों से, ललचाई आंखों से सबकी ओर देखता है। उसको लालच आती है सभी चीज़ों पर, सभी खाने की वस्तु पर, मगर वो आंखों से सबकी ओर देखता है और लालच भरी आंखों से। मिठाइयों के बाद कुछ दुकानें लोहे की चीज़ों की है। हाँ, मिठाई की दुकान चली जाती है, उसके बाद लोहे की कुछ दुकानें लोहे की चीज़ों की है। कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की है। कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की है। लड़कों के लिए यहाँ कोई आकर्षण नहीं है। लड़कों के लिए कोई आकर्षण नहीं है। वे सब वे सब आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ लड़कों की कोई चीज़ें नहीं हैं, वो सभी आगे बढ़ जाते हैं। हामिद लोहे की दुकान पर रुक जाता है। हामिद है वह लोहे की दुकान पर रुक जाता है। कई चिमटे रखे हुए हैं, कई प्रकार के चिमटे रखे हुए हैं। उसे ख्याल आया, उसको ख्याल आता है कि दादी के पास चिमटा नहीं है, दादी के पास चिमटा नहीं है। वे तवे से रोटियां उतारती है तो हाथ जल जाते हैं। तवे से रोटियां उतारती है और हाथ जल जाते हैं। अगर वह चिमटा लेकर ले जाकर दादी को दे तो कितनी प्रसन्न होंगे। तवे से रोटियां उतारती है तो हाथ जल जाते हैं। अगर वह चिमटा खरीद कर दादी को दे तो कितनी प्रसन्न, कितनी खुश होंगी। फिर उनकी उंगलियां कभी न जलेगी, तो उनकी उंगलियां कभी नहीं जलेंगी। अगर वो तवे खरीद चिमटा खरीद कर दादी को दे तो उसकी उंगली कभी नहीं जलेगी। घर में एक काम की चीज़ें हो जाएगी, घर में एक काम की चीज़ें हो जाएगी। खिलौनों से क्या फ़ायदा, खिलौनों से क्या फ़ायदा होगा। व्यर्थ में पैसे खराब होते हैं।
व्यर्थ में पैसे खराब हो जाएँगे, वेस्ट हो जाएँगे पैसे। जरा देर ही तो खुशी होती है, जरा देर ही तो खुशी होती है। फिर तो खिलौनों की ओर कोई आँख उठाकर नहीं देखता, फिर तो कोई खिलौनों की ओर आँख उठाकर भी नहीं देखेगा। या फिर घर पहुँचते पहुँचते टूट फूट कर बर्बाद हो जाएँगे, या फिर घर पहुँचते पहुँचते टूट फूट कर बर्बाद हो जाएँगे, टूट जाएँगे खिलौने। चिमटा कितने काम की चीज़ है, ऐसा मन ही मन सोचता है। रोटियाँ तवे से उतार लो, रोटी भी तवे से उतार सकते हैं। चूल्हे में सेक लो, चूल्हे में भी सेक सकते हो चिमटे से पकड़कर रोटी। कोई आग मांगने आए तो चटपट चूल्हे से आग निकाल कर उसे दे दो। अगर कोई आग लेने के लिए आए आस अड़ोस पड़ोस में से तो आग भी चूल्हे में से निकाल कर निकाल कर चिमटे से दे सकती हूँ। अम्मा बेचारी को कहाँ फुर्सत है, अम्मा को बेचारी को कहाँ फुर्सत है, कहाँ टाइम है, समय नहीं है कि बाजार जाए और इतने पैसे ही वहाँ कहाँ मिलते हैं। हाँ, अम्मा को बेचारी को कहाँ टाइम है, फुर्सत है कि बाजार जाए और इतने पैसे ही कहाँ मिलते हैं। रोज हाथ चला लेती है। हामिद के साथी आगे बढ़ गए, हामिद के साथी है वह आगे बढ़ गए। सबील पर सब शरबत पी रहे हैं, सबील पर यानी एक दुकान पर, शरबत की दुकान पर सभी शरबत पी रहे हैं। देखो सब कितने लालची हैं, कितने लालच भरे हैं। इतनी मिठाइयाँ ली, मुझे किसी ने एक भी न दी। इतनी मिठाइयाँ ली, किसी ने मुझे एक भी न दी। उस पर कहते हैं मेरे साथ चलो, उस पर कहते हैं कि मेरे साथ चलो, कि मेरा यह काम करो, मेरा वह काम करो। अब अगर किसी ने कोई काम करने को कहा तो पूछूँगा, खाए मिठाइयाँ आपका मुंह सड़ेगा, फोड़े फुंसियाँ निकलेगी, आप ही जबान चटोरी हो जाएगी, तब घर से पैसा चुराएंगे। आप ही जबान चटोरी हो जाएगी, तब घर से पैसे पैसा चुराएंगे और मार खाएंगे। अम्मा चिमटा देखकर मेरे हाथ से लेंगी, आप ही जबान चटोरी हो जाएगी, तब घर से पैसा चुराएंगे आप। फिर अगर मिठाई की आदत हो जाएंगी तो फिर माए मार भी खाएंगे। अम्मा चिमटा देखकर मेरे हाथ से लेंगी और कहेंगी, मेरा बच्चा अम्मा के लिए चिमटा लाया है, कितना अच्छा लड़का है। मेरा बच्चा अम्मा के लिए चिमटा लाया है, कितना अच्छा लड़का है।
इन लोगों के खिलौनों पर कौन किन, कौन इन्हें दुआएं देगा? इन लोगों के खिलौने पर कौन दुआएं देगा? मेरी मम्मी तो खुश होंगी चिमटा देखकर, ऐसा हामिद सोच रहा है, सभी को कहता भी है। बड़ों की दुआएं सीधे अल्लाह के दरबार में पहुंचती है। अगर बड़े हमें दुआएं देती है तो वो सीधी दुआएं अल्लाह के दरबार में पहुंचती है और तुरंत सुनी जाती है, तुरंत सुनी भी जाती है। मेरे पास पैसे नहीं है तो क्या? मेरे पास पैसे नहीं है तो क्या? मैं गरीब सही किसी से कुछ मांगने तो नहीं जाता। हाँ, मैं गरीब ज़रूर है, गरीब ज़रूर हूँ, मगर मैं किसी को, किसी के पास से पैसे मांगता नहीं हूँ। उसे, उसने दुकानदार से पूछा हामिद ने कि यह चिमटा कितने का है? छः पैसे लगेंगे। हामिद का दिल बैठ गया। चिमटे का छः पैसा दाम किया हाँ दुकानदार ने। हामिद का दिल बैठ गया, यानी कि वह उदास हो गया। फिर भी बोला, ठीक ठीक बताओ, ठीक ठीक पाँच पैसे लगेंगे, लेना है तो लो, नहीं तो चलते बनो। ठीक ठीक है, दुकानदार ने ऐसा कहा, एक पैसा कम कर दिया कि पाँच पैसे इसमें ले लो, लेना हो तो लो वरना चलते बनो। हामिद ने कलेजा मजबूत करके कहा कि तीन पैसे लोगे? हामिद ने कलेजा मजबूत करके कहा कि तीन पैसे में दोगे आप ये चिमटा? और वह आगे बढ़ गया ताकि दुकानदार की घुड़कियाँ न सुने, क्योंकि दुकानदार का जो कुछ सुनना न पड़े। लेकिन दुकानदार ने घुड़कियाँ नहीं दी, दुकानदार ने कुछ बोला नहीं, बुलाकर चिमटा दे दिया हाँ, तीन पैसे में। हामिद ने उसे इस तरह कंधे पर रखा मानो बंदूक है। हामिद ने ऐसे चिमटा बंद कंधे पर रखा मानो कोई बंदूक हो। फिर शान से अकड़ता हुआ संगियों के पास गया, शान से अकड़ता हुआ उसके साथियों के पास गया।
तो स्टूडेंट्स अगला पेज में अगले दिन समझाऊंगा, ठीक है।